Hello everyone, welcome to our channel Shine Award with RG. इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं क्लास ट्वेल्व एजुकेशन के चैप्टर टू बौद्धकालीन शिक्षा के मोस्ट इंपॉर्टेंट दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। इससे पहले हम लोग इसके शॉर्ट टाइप क्वेश्चन और उस चैप्टर का एक्सप्लेनेशन देख चुके हैं और चैप्टर फर्स्ट भी हम लोग पूरा कंप्लीट कर चुके हैं। अगर जो आपने वो वीडियोस नहीं देखी तो आपको उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से जाके देख सकते हैं। और अगर जो आपको इन वीडियोस का मतलब कि ये जो क्वेश्चन आंसर हम बताते हैं उसका आपको पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे आपको इसका पीडीएफ भी मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसमें हम लोग इसके जो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है वो देखने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे जो हम लोग का फर्स्ट क्वेश्चन है वो है बौद्धकालीन शिक्षा के गुण व दोषों की विवेचना कीजिए। मतलब कि जो बौद्धकालीन शिक्षा थी उसमें कौन कौन से गुण थे तथा कौन कौन से दोष थे वो हमें इसमें बताना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे देखेंगे बौद्धकालीन शिक्षा के गुण। तो बौद्धकालीन शिक्षा के गुण निम्नलिखित हैं। पहला जो है वो है शिक्षा को स, वो जो सभी को शिक्षा प्राप्त करने के अवसरों की समानता थी, क्योंकि व्यवहार में प्रवेश के लिए जाति पाति और ऊंच नीच का बंधन नहीं था। तो पहला सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट इसका गुण क्या था कि यहाँ पर जो है सभी प्रकार की जाति धर्म के लोगों को शिक्षा प्राप्त करने का अवसर मिलता था। यहाँ पे ऐसा नहीं होता था कि आप नीची जात के हैं, नीची कास्ट के हैं तो आप शिक्षा नहीं ग्रहण कर सकते, जैसा कि वैदिक काल में होता था। वहाँ पर सिर्फ तीन वर्गों को शिक्षा दी जाती थी, चौथे वर्ग को शिक्षा से जो है शिक्षा के अवसरों से निषेध रखा जाता था, उन्हें शिक्षा नहीं दी जाती थी। परंतु जो बौद्धकालीन शिक्षा है इसमें सभी को समान अवसर मिलते थे शिक्षा प्राप्त करने के लिए। सेकंड है हमारा बौद्धकालीन शिक्षा का पाठ्यक्रम पर्याप्त विस्तृत, संतुलित तथा व्यवहारिक था। तो बौद्धकालीन शिक्षा में जो पाठ्यक्रम था, सिलेबस था, वो बहुत ही ज़्यादा विस्तृत था और बहुत ही ज़्यादा व्यवहारिक था। मतलब कि बिल्कुल बोल आपस की बोलचाल की भाषा में था, ताकि जो छात्र होते थे वहाँ पे उनको बहुत अच्छे से समझ में आ जाए। नेक्स्ट था शिक्षा के माध्यम में समाज के सभी लोगों में समानता एवं स्वतंत्रता की भावना विकास करने का प्रयास किया जाता था। तो क्या होता था, वहाँ पे ऐसी शिक्षा दी जाती थी बौद्धकालीन में, ऐसी शिक्षा दी जाती थी ताकि जो वहाँ के लोग बच्चे हैं उनके अंदर समानता की भावना का विकास हो और स्वतंत्रता की भावना का भी विकास हो। शिक्षा का क्षेत्र अत्यंत व्यापक था। शिक्षा लौकिक एवं धार्मिक दोनों प्रकार की दी जाती थी। उच्च वर्ग एवं जनसाधारण दोनों के लिए शिक्षा की उत्तम व्यवस्था थी। तो जो बौद्धकालीन शिक्षा का क्षेत्र था वो बहुत ही ज़्यादा व्यापक था। वहाँ पे लौकिक और धार्मिक दोनों प्रकार की शिक्षा दी जाती थी। वहाँ पे उच्च वर्ग एवं जनसाधारण दोनों के लिए शिक्षा की उत्तम व्यवस्थाएं थी। मतलब कि जो राजघराने के लोग होते थे और जो साधारण लोग होते थे उन दोनों के लिए ही अच्छी शिक्षा वहाँ पे अच्छी शिक्षा की व्यवस्था थी। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारा विद्यार्थियों को अग्रलिखित नियमों का पालन करने की प्रतिज्ञा करनी पड़ती थी। मतलब कि उन लोगों को वहाँ पे कुछ कानून कायदे होते थे, नियम होते थे जो छात्रों को वहाँ पे उनका पालन करना पड़ता था। क्या थे वो पहले देख लेते हैं। किसी भी जीव की हिंसा ना करें, मतलब कि जो जीव जंतु को ना मारे, जैसे कि अभी होता नहीं है कोई भी आते जाता कोई भी बच्चा है देखा कुत्ते को दे मारा, इस टाइप से मतलब कि कुछ भी नहीं करना था, एकदम सही रहना था। नेक्स्ट है अशुद्ध आचरण से दूर रहे, मतलब कि कोई भी अशुद्ध आचरण ना लाए, गलत मुंह से गलत वर्ड ना निकाले, किसी से लड़ाई मत करे, इस टाइप से इससे दूर रहना होता था। असत्य भाषण ना करे, मतलब कि झूठ नहीं बोले, हमेशा सच बोलना चाहिए। कुछ समय भोजन ना करे, मतलब कि वहाँ पे ये बताया जाता था कि जो छात्र होते हैं उन्हें समय से भोजन करना चाहिए, ऐसा नहीं कि जब मन करा तब कर रहे हैं, ऐसा नहीं। नेक्स्ट है मादक वस्तुओं से दूर, मतलब कि मादक वस्तुओं का प्रयोग नहीं करना चाहिए। जो मादक वस्तुएँ होती हैं जैसे कि नशेली नशे वाली चीज़ें, उनसे दूर रहना है। बहुमूल्य पदार्थ दान में ना ले, तो जो बौद्धकाल में ऐसा होता था ना, भिक्षाटन करने जाते थे भिक्षा मांगने, तो वहाँ पे ऐसा कहा जाता था कि अगर जो कोई आपको बहुत ज़्यादा कीमती चीज़ दे रहा है, बहुमूल्य चीज़ दे रहा है, तो आप उसे लेने से इनकार कर दीजिए, सिर्फ साधारण चीज़ें ही आप लीजिए। नृत्य और तमाशे से दूर रहें, मतलब कि जो मनोरंजन की चीज़ें होती थी उनसे दूर रहें। बिना दिए हुए किसी भी चीज़ को ग्रहण ना करें, किसी की निंदा ना करें और श्रृंगार की वस्तुओं का उपभोग ना करें। तो ये सारा कुछ होते थे। ओवरऑल ये बताया जाता था कि एक एकदम जो छात्र जीवन है वो बिल्कुल ही सादा जीवन जिए, ब्रह्मचर्य का पालन करें, कोई भी भोग विलास की वस्तुएँ ना लें। इस टाइप से ये था वहाँ पे जो नियम कायदे होते थे। आगे है, बौद्ध काल में शिक्षा प्रणाली व्यवस्थित हो चुकी थी। प्राथमिक शिक्षा और उच्च शिक्षा की पर्याप्त व्यवस्था थी। गुरुकुल की तरह छात्रों को प्रतिनिधि प्रतिदिन भिक्षाटन के लिए नहीं जाना पड़ता था। तो क्या होता था, जो बौद्धकालीन शिक्षा प्रणाली थी वो बहुत ही ज़्यादा व्यवस्थित हो चुकी थी, बहुत ही ज़्यादा विकसित हो चुकी थी। वहाँ पर प्राथमिक शिक्षा और उच्च शिक्षा दोनों के लिए पर्याप्त व्यवस्था थी शिक्षा की, और गुरुकुलों की भांति वहाँ पर रोज़ छात्रों को भिक्षा मांगने के लिए नहीं जाना पड़ता था। आगे बढ़ते हैं, अब हम लोग देखेंगे बौद्धकालीन शिक्षा के जो इम्पोर्टेंट दोष थे वो क्या थे, मतलब कि जो शिक्षा में कुछ कमियाँ भी थी वो क्या थी। बौद्ध धर्म से संबंधित धार्मिक ज्ञान पर विशेष बल, बल्कि बौद्ध काल में भी ऐसा था कि धर्म पर बहुत ज़्यादा बल दिया जाता था, बौद्ध जो धार्मिक क्रियाएँ होती थी उनको ज़्यादा किया जाता था। इसी शिक्षा की उचित व्यवस्था ना हो पाना। देखिए वैदिक काल में तो स्त्री शिक्षा बिल्कुल ही नहीं थी, लेकिन बौद्ध काल में स्त्री शिक्षा थी, वहाँ पे स्त्रियों को शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार था, लेकिन उनके लिए एकदम अच्छे से व्यवस्था नहीं थी कि मतलब कि एकदम अच्छे से सेपरेट स्कूल खोले जाएँ, वहाँ पर स्त्रियों को अनिवार्य हो शिक्षा, ऐसा कुछ नहीं था, इसलिए वहाँ पे एकदम पर्याप्त उचित शिक्षा नहीं थी। सैनिक शिक्षा की उपेक्षा, धर्म प्रचार, धर्म प्रचार का मुख्य साधन शिक्षा का केंद्र को मानना, लौकिक जीवन, लौकिक विषयों की उपेक्षा करना, तकनीकी कौशल के विषयों का अभाव होना, ये सारे जो थे मोस्ट इंपॉर्टेंट वहाँ पे जो दोष थे वो ये सारे थे। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा ये क्वेश्चन, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपका तीन से चार बार आ चुका है, तो I hope आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है आधुनिक भारत शिक्षा, आधुनिक भारत शिक्षा में बौद्धकालीन शिक्षा का क्या योगदान है, बल्कि जो प्रेजेंट टाइम में हमारी शिक्षा चल रही है इसमें जो बौद्धकालीन शिक्षा है उसका क्या योगदान है, चलिए देख लेते हैं। आधुनिक भारतीय शिक्षा को बौद्ध शिक्षा का योगदान अत्यंत व्यापक और अभिनंदनीय है। शिक्षा के क्षेत्र में ऐसे अनेक कार्य आयोजित किए गए हैं जो बौद्ध शिक्षा के अभिन्न अंग थे। तो क्या बताया जा रहा है कि जो बौद्धकालीन शिक्षा है उसका हमारे आधुनिक शिक्षा पर, जो हमारी प्रेजेंट एजुकेशन है वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा प्रभाव पड़ा है, बहुत ही ज़्यादा चीज़ें ली गई हैं उससे जो कि हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है इस समय।
तो आगे देखते हैं वो क्या क्या थे। समान विद्यालयों का आयोजन, सार्वजनिक प्राथमिक शिक्षा का आयोजन, महिलाओं के लिए उचित शिक्षा का आयोजन, खेल कूद और शारीरिक व्यायाम का आयोजन, प्राविधिक और विज्ञान शिक्षा का आयोजन, व्यावसायिक और लाभप्रद विषयों का आयोजन, बहुशिक्षक और सामूहिक शिक्षा प्रणाली का आयोजन, माता पिता और अभिभावक के साथ रहने वाले बालकों के लिए शिक्षा, शिक्षक सुविधाओं का आयोजन और शिक्षा में विभिन्न स्तरों पर अध्ययन की निश्चित अवधि आयोजन, लोक भाषाओं को प्रोत्साहन और उनके शिक्षा का माध्यम बनाना आयो, का आयोजन, ये सारे बहुत सारे पॉइंट थे जो कि अभी हमारे प्रेजेंट टाइम में लिए गए हैं। उच्च स्तर पर सैद्धांतिक और प्रयोगात्मक शिक्षा का आयोजन। तो ये सारे कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट थे, आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। आगे देखते हैं, बौद्धकालीन शिक्षा के संबंध में डॉक्टर एफ ई केइन ने लिखा है कि ब्राह्मणी विद्यालयों के एकमात्र अधिकार को समाप्त करने और सभी जातियों के मनुष्यों को शिक्षा का अवसर सुलभ कराने में बौद्ध धर्म ने भारत के लोगों में जन सामान्य की शिक्षा का इच्छा का विस्तार किया और उस मांग को प्रोत्साहित किया जिसके कारण सार्वजनिक प्राथमिक विकास का विद्यालय का विकास हुआ। तो जो डॉक्टर एफ के केई हैं, उन्होंने कहा था कि जो ब्राह्मणी शिक्षा मतलब है जो वैदिक कालीन शिक्षा थी उसको समाप्त करके जो हमारे वहाँ बौद्धकालीन शिक्षा आई थी उसके ज़रिए से जो सभी मनुष्य थे उनको सभी को अवसर जो शिक्षा के हैं समान अवसर मिले थे ताकि वो सभी लोग शिक्षा ग्रहण कर सके, चाहे वो जनसामान्य हो, चाहे उच्च वर्ग के लोग हैं, चाहे निम्न वर्ग के लोग हैं, सभी को शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार था और सभी के मन में वो इच्छा प्राप्त करने का जो है इच्छा भी जगाई गई थी और प्रोत्साहन भी दिया गया था कि आप जाके शिक्षा ग्रहण करिए। तो ये उन्होंने कुछ कहा था। तो आई होप आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट था क्वेश्चन। तो अगर जो वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ से लाइक करिए। मिलते हैं मैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.